Fintech company Bharat Pay ने कंपनी के संस्थापक और पूर्व मैनेजिंग डायरेक्टर अशनीर ग्रोवर और उनके परिवार के खिलाफ सिविल और क्रिमिनल मुकदमा किया है। कंपनी ने अशनीर ग्रोवर और उनके परिवार से नवासी करोड़ रुपए हर्जाने की मांग की है और सबूत नष्ट करने और साक्ष्य के साथ हेराफेरी करने का भी आरोप लगाया है। सर, किस तरीके के आरोप लगे हैं अशनीर ग्रोवर पर?
अशनीर ग्रोवर का ये दूसरा चेहरा है। एक चेहरा हम उनका सोशल मीडिया पर देखते हैं जिसमें हमें दिखता है कि वो एक इन्फ्लुएंसर हैं, लेकिन भारत पे के भीतर अशनीर ग्रोवर के दौर से लेकर आज तक काफ़ी कुछ ठीक ठाक नहीं चल रहा है। और अब जो जो उसके अंदर आया है वो निकल कर इस 2800 पेज के पेज के की करीब करीब आरोप पत्र में जो मुकदमा उनके ऊपर किया गया और अट्ठासी दशमलव सड़सठ करोड़ के भुगतान की आ, की मांग की गई है प्रबंधकों ने भारत पे की तरफ से। इसमें अशनीर ग्रोवर, उनका, उनकी पत्नी, उनका, उनके पिता, उनके परिवार के बाकी सदस्य शामिल हैं। इसमें यह कहा गया है कि अशनीर ग्रोवर ने आ, कई सारे फर्जी बिल बनाए, आ, कई सारे फर्जी वेंडर्स रखे, भुगतानों में तम, में तमाम तरीके की गलती की, आ, जो कंपनी के पैसे थे या कंपनी का फंड था उसको मिसअप्रोप्रिएट किया। इसमें इनके ब्रदर इन लॉ को भी शामिल किया गया है और इसमें इस पर ये व्यवस्था, ये अगर मुकदमा आगे बढ़ता है तो फिर अशनीर ग्रोवर को सजा भी हो सकती है।
सजा भी हो सकती है, बिल्कुल, और 10 साल तक की सजा का प्रावधान है। सर, आ, इसके इतर भी अगर आप देखें तो भारत पे में सब कुछ सही नहीं चल रहा है, कंपनी में बड़े अधिकारी जा रहे हैं, कंपनी डामाडोल हो रही है, ऐसा क्यों?
2022 से की शुरुआत से, इस साल की शुरुआत से भारत पे का पूरा ढांचा लड़खड़ा गया। हमने भारत पे में बड़ी बड़ी बिटर कंट्रोवर्सी देखी और अशनीर ग्रोवर उसके बाद वहां से बाहर निकले और अब अंततः जब साल खत्म हो रहा है तो हमें भारत पे के अंदर क्या हो रहा था, वित्तीय तौर पर कितनी गहरी अनियमितताएं थी, वो खुल के सामने दिखाई दे रहा है। इस पूरे घटनाक्रम के बाद भारत पे में लीडरशिप की समस्या है। इस कंपनी को लीड करने वाली आ, आ, कम, कंपनी का लीडर कौन होगा यह पता नहीं है। आ, इसके बड़े अधिकारी पिछले दो तीन महीनों में अलग-अलग समय पर इसे छोड़कर आगे जा चुके हैं। यह कंपनी अब इस कंट्रोवर्सी के बाद कैसे सर्वाइव करेगी ये देखना होगा।